ओम सिरी गनेश सायन अमदोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 मई शनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन कίν चीजों से इनको फायदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्य लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जैंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिधांतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावशाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतीत करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजरगों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए स साफधान रहें घर के किसी बुजरगों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तो साथी साथ आपको भी अपने स्वेभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर का कारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्र पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य बना कर रखें दोस्तो बात कर लेते हैं जाप लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साथी साथ अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवश्चक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं जब का का होने की भी संभाव ना लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल भहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कार्य छित्र में अगर किसी प्रिकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कार्य को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आप को भैतरीन रिजल्ट प्राप्ध होंगे दिन आप के लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उमीद हैं दोस्तों साथी साथ कार्य छित्र में दूसरों के हस्तोचेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने न दोस्तों साथी साथ आज आप किसी कारौनों से कार्य छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने उच्छ अधिकारियों का पूर्ण रूप से सयोग प्रा से ले, नोकरी पेषा वैक्तियों को भी उनकी करेच्छमता के लिए प्रोथसान प्राप्थ होगा, जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा। दोस्तों साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजा ना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद थोड़ पसक कर ले इसके बाद आप इन तीनों चीजों को मिला कर इसका एक मिश्रन तयार कर ले इसके बाद आप इस मिश्रन को भगवान शनिदेव का इसमरन करते हुए चीटियों को खिलाएं और साथ शाथ अपनी मनों काम नहें मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवा भगवान शनिदेव का असिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शनिदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैस शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद